इंडिया में जितने भी बड़े बड़े टेलीकॉम आपरेटर हैं जैसे आइडिया, वोड़फोन, एटेल, इविन डोकोमो इन सभी के यूजर्स को अब इंकमिंग और आउटगोइंग के लिए जारी रखने के लिए उन्हें रिचार्च कराना ज़रूरी है क्योंकि सभी न सर्विस वैलिडिटी का पैक रिचार्च करवाना ज़रूरी रहेगा अगर आपके अकाउंट में सर्विस वैलिडिटी नहीं है और आपके मोबाइल में बैलेंस है तो भी आप उसको नहीं निकाल पाओगे क्योंकि आपको सर्विस वैलिडिटी डलवाने का पैक कुछ भी जैसे 35, 65 या 95 का रिचार्ज कराना ज़रूरी रहेगा तभी आप उन पैसे को खर्च कर पाएंगे सभी कमपनिया यानि 4-5 कमपनिया जैसे आइडिया, वोड़फोन, एडेल, इविन डुकोमो ये सभी कमपनिया एक साथ मिलकर मोनपोली इन्होंने बना ली है यानि इनका कस्टुमर अगर फोन यूज करेगा, यानि जो इनक्टिव हैं, वो एक्टिव हो जाएंगे यानि जो पैसे नहीं डलवाते थे, एवल सुनने-सुनने का इस फोन रखते थे उन्हें भी आप रिचार्ज करवाना ज़रूरी रहेगा या अगर उनका सर्विस वैलिडिटी अगर खतम हो गई है, तो भी उनको रिचार्ज कराना ज़रूरी रहेगा वरना उनकी कॉल या SMS नहीं आएगा और नहीं जाएगा या 90 दिन के अंदर अगर वो कोई रिचार्ज नहीं कराते हैं, तो उनका SIM भी बंद हो सकता है तो इसलिए यह क्यों किया है इन कंपणी ने इसका reason भी हम आपको बताएंगे और इसका solution भी हम आपको इस video बताएंगे, तो इस video को पूरा वोच्च कीजिए अब यह changing चेंजिंग का इन कंपनी यह क्यों किया है तो दीखिए जब जीओ आया है जब से टेलिकॉम इंडस्ट्री में तहल का मच गया है और सभी कंपनियां जीओ से कंपेर कर रही है नएने प्लान लॉंच कर रही है तो इसलिए इन कंपनियों को थोड़ा प्रोफिट कम हुआ इसलिए इसने यह प्लान लॉंच किये हैं यानि 35 65 और 95 जो 10 20 30 50 यह रिचार्ट होते थे यह सारे बंद कर दिये गए हैं यह 4-5 कंपनियां एक साथ मिलकर यह मुह उनको यह कर रहे हैं इनकी यही मुहीम है और यही रीजन है इस चेंजींगे का अब एसे में कस्टुमर यानि मुकदमां चल रहा है और try ने ये कहा है कि किसी भी customers की service बंद करने से पहले उनको call या SMS करें और उन्हें बताएं और अगर मान लीजे जो भी आपका tariff plan है service validity का अगर इतना main balance में उसके balance है तो उसकी service बंद ना करें लेकिन ये company कहा मानने वाली है तो इसलिए इसका हम solution भी आपको बताते हैं कि आपको क्या करना चाहिए क्योंकि कुछ लोग ऐसे होते थे जो अपना primary SIM रखते थे केवल phone receive करने के लिए यानि out incoming के लिए और अपना एक secondary SIM भी उसमें रखते थे call करने के लिए जिसमें वो pack लग रिचार्ज कराएं तीन महीने का 6 महीने का जो भी रिचार्ज है थे 3099 या 599 इस तरह का रिचार्ज कराएं बड़ा बड़ा रिचार्ज कराएं या अगर आप secondary SIM ही रखना चाहते हैं मानली आपना personal SIM आपने अलग रख लिया जो कि हर महीने 35 का रिचार्ज आपको कराना है आपका primary SIM है और आप secondary SIM ही चलाना चाहते हैं तो आपको अपना secondary SIM BSNL में पोर्ट करा लेना चाहिए या जीओ में पोर्ट करा लेना चाहिए क्योंकि BSNL में 36 रुपीज में 6 मंद की service validity दी जा रही है तो आप इस चीज को भी ले सकते हैं या एक trick है अगर आप अपना सकते हो तो अपना सकते हो मान लीजिए आपने कोई भी एक पोर्ट का message किया वोड़फोन से आइडिया से एटल से या डोकोमों से किसी से भी तो आप ये ना बताईएगा कि हम एटल में जाते हैं या मान लीजिए वोड़फोन में जा रहे हैं या जिस operator के हैं आप तो उसमें आप ना बताईएगा आप BSNL या जियो में आप बता दीजिए कि उसमें हम जा रहे हैं वरना हमारे service validity बंद नहीं कीजिए तो ऐसा हो सकता है ट्रिक है आपको भी हो सकता है service validity free में ये company दे दे तो ये तरीका भी है और आप जियो में भी करा सकते हैं या BSNL में 36 रुपीज का 6 म बंद के लिए अभी validity मिल रही है आप जियो के अंदर भी port करा सकते हैं अपने number को तो friends उम्मीद है ये जानकारी आपको पसंद आयोगी अगर आपको कोई सवाल ये suggestion है तो आप नीचे comment कर सकते हैं thanks for watching जै हिंद जै भारत